गूगल में सर्च करके खुद ब खुद दवा लेना खतरनाक साबित हो रहा है। दर्द सहित अन्य तकलीफ होने पर लगातार कोई दवा खाना लीवर और किडनी पर असर डाल सकता है। KGMU में पेन क्लिनिक के ओपीडी में आने वाले मरीजों में 10 फीसदी ऐसे होते हैं जो गूगल सर्च करके दवा खाने से बड़े मर्ज की चपेट में आ गए हैं। इनमें से ज़्यादातर युवा होते हैं या ऐसे बुजुर्ग हैं जिनकी देखरेख करने वाले युवा होते हैं। सामान्य दर्द और अन्य मामूली तकलीफ होने पर अक्सर लोग गूगल सर्च करके ऑनलाइन ही दवा मंगवा लेते हैं। पेन क्लिनिक में आए एक मरीज ने भी ऐसा ही किया। शुरू में दवा खाने पर आराम मिलता रहा, दर्द होने पर दवा खा लेता था। धीरे धीरे दवा की लत लग गई और कुछ समय बाद दवा का असर कम होने पर हाई डोज लेना शुरू कर दिया। दिक्कत बढ़ने पर पेन क्लिनिक में दिखाने पहुंचे। जांच के बाद पता चला कि ज़्यादा पेन किलर खाने से किडनी पर असर पड़ने लगा है। डॉक्टर के अनुसार पहले महीने में एक दो मरीज आते थे, हालांकि धीरे धीरे संख्या बढ़ती जा रही है। डॉक्टर के अनुसार महीने में एक दो बार पेन किलर लेने में कोई दिक्कत नहीं है, हालांकि लगातार दर्द होने और बार बार पेन किलर लेने की ज़रूरत पर संचेत हो जाना चाहिए। ऐसे में डॉक्टर की सलाह के बिना कोई दवा लेना नहीं चाहिए। इंटरनेट पर सर्च करके या मेडिकल स्टोर संचालक की सलाह पर दवा लेना जानलेवा साबित हो सकता है। पेन यूनिट के डॉक्टर अजय चौधरी के अनुसार 40 से 50 मरीज आते हैं ओपीडी में एक दिन में। चार ओपीडी होती है सप्ताह में। 160 से 200 मरीज आते हैं एक हफ्ते में। 10 से 15 इनमें से गूगल पर बीमारी सर्च कर दवा खाने वाले हैं। 10 इनमें से क्रोनिक पेन के होते हैं। 25 फीसदी cancer के क्रोनिक पेन के मरीज होते हैं।